आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ Classes के यूट्यूब चैनल पर। हाँ जी, हम बात कर रहे हैं सीए इंटर की। तो जो भी व्यक्ति सीए इंटर के टैक्स की तैयारी कर रहे हैं, GST की तैयारी कर रहे हैं और स्टडी मटेरियल से पढ़ रहे हैं, तो उन्हें कुछ सावधानियां बताना मेरी जिम्मेदारी है। तो क्या सावधानी बरतनी है, पहले चैप्टर की बात कर रहे हैं, इंट्रोडक्शन का चैप्टर है जिसमें कंपनसेशन सेस के बारे में बताया गया है। इंस्टीट्यूट ने यहाँ पर एक गलती करी हुई है, उस गलती को बताना मैं ज़रूरी समझता हूँ। तो पहले समझ लीजिए कि कंपनसेशन सेस था क्या। कंपनसेशन सेस ये था कि जब GST लॉ आया तो जो भी स्टेट्स थी उन लोगों को ये डर था कि भाई GST के आने से हमारा नुकसान होगा। लेकिन जो हमारे प्राइम मिनिस्टर थे, फाइनेंस मिनिस्टर थे, उन्होंने कहा नहीं भाई स्टेट्स, ठीक है, GST के आने से तुम्हारा नुकसान नहीं होगा, ये हम आपको एश्योर करते हैं। उन्होंने कहा नहीं नहीं भाई, अपना नुकसान होगा, GST हम नहीं आने देंगे। तो सेंट्रल ने क्या जिम्मेदारी ली, उन्होंने क्या बोला कि अगर GST को आने से तुम्हारा कोई नुकसान होता है तो उसकी भरपाई, ठीक है ना, सेंट्रल करेगा। भाई आप ना ऐसा करो, आप ये बता दो कि आपको कितना रिवेन्यू आता है, हम एक बेस ईयर मान लेते हैं और बेस ईयर में आपका रिवेन्यू चेक कर लेते हैं कि भाई कितना आता है। तो वहाँ पर पंद्रह सोलह को बेस ईयर मान लिया गया और ये देख लिया गया कि कितना रिवेन्यू आता है और उन्हें बोल दिया गया कि हर साल चौदह परसेंट की ग्रोथ आप ले लेना और आपको उतना रिवेन्यू आता रहेगा। और मान लो आपको उतना रिवेन्यू नहीं आता है किसी स्टेट को GST के आने के बाद, तो हम उसे कंपनसेट करेंगे, हम पैसे देंगे। अब स्टेट का क्वेश्चन ये था सेंट्रल से कि भाई तुम पैसे कहाँ से लाओगे, तो उन्होंने कहा इसके लिए हम एक अलग से सेस लगाएंगे, ठीक है ना, जो कि बिल्कुल अलग होगा और उसका हम नाम रखेंगे कंपनसेशन सेस। और पांच सालों तक आपका नुकसान होगा तो हम पांच सालों तक आपको इसकी भरपाई करेंगे। उन्होंने कहा किस आइटम पर लगाओगे ये सेस, तो इन्होंने बोला कि भाई अमीर आदमियों पर लगाएंगे, मतलब जो लोग मोटर कार खरीदते हैं, ठीक है ना, जो तंबाकू खरीदते हैं, मतलब जो भी मतलब ऐसे गुड्स हैं, ठीक है, या तो जो लग्जरी टाइप के हैं या जो नुकसान देने वाले हैं, ठीक है, हम ऐसे गुड्स पर कंपनसेशन सेस लगाएंगे। तो अब हर व्यक्ति ये सोच रहा था कि भाई ये वाला जो कंपनसेशन सेस लगा, ये लगा एक जुलाई दो हज़ार सत्रह से और लॉ में लिखा हुआ है कि ये पाँच साल लगेगा, तो ये तीस जून दो हज़ार बाईस को ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद गाड़ियाँ सस्ती हो जाएंगी, तंबाकू सस्ता हो जाएगा। लेकिन ऐसा नहीं हुआ, ठीक है। क्यों नहीं हुआ? जबकि इंस्टीट्यूट क्या कह रहा है, अगर आप पढ़ते हो इस वाले पैराग्राफ को तो आपको पढ़ने से क्लियर पता लग जाएगा कि भाई इन्होंने लिखा हुआ है कि कंपनसेशन सेस लगेगा, ठीक है, और कंपनसेशन स्टेट को दिया जाएगा पाँच सालों तक। तो जो भी बच्चा इस किताब को पढ़ेगा तो उसे लगेगा अब तो खत्म हो गया होगा कंपनसेशन सेस, एग्जाम में क्वेश्चन भी नहीं आएगा। लेकिन ऐसा नहीं है। हुआ क्या, जब तीस जून दो हज़ार बाईस को यह खत्म होना था तो स्टेट्स वाले चिल्लाए और उन्होंने कहा कि भाई आप ना इसे बढ़ा दो, हमारा टाइम पीरियड, कंपनसेस का कंपनसेशन सेस का टाइम पीरियड आप बढ़ा दो। सेंट्रल ने कहा नहीं बिल्कुल नहीं बढ़ाएंगे हम तुम्हारा टाइम पीरियड। उन्होंने कहा भाई क्यों नहीं बढ़ाओगे आप, हमारा ये टाइम पीरियड बढ़ा दो क्योंकि हमारे को ज़रूरत है, अभी भी हम लॉस में जा रहे हैं। तो गवर्नमेंट ने कहा कि नहीं, हम बिल्कुल भी आपका टाइम पीरियड नहीं बढ़ाएंगे। तो फिर इस बात को लेकर बड़ी लड़ाइयाँ हुई, लेकिन पाँच साल लिखा हुआ था लॉ में तो पाँच साल तक ही करा। अब हुआ क्या, इन पाँच सालों में जो कंपनसेशन सेस कलेक्ट हुआ वो लेट सपोज सौ रुपये कलेक्ट हुआ, लेकिन जो स्टेट को कंपनसेशन देना था वो देना था एक सौ बीस रुपये। तो यहां पर सेंट्रल गवर्नमेंट को घाटा हो गया। उन्होंने ये सोचा था कि कंपनसेशन सेस कलेक्ट करेंगे और जितना भी स्टेट्स का नुकसान होगा उसकी भरपाई कर देंगे, लेकिन ऐसा हुआ नहीं, क्योंकि कोविड के चलते लोगों ने गाड़ियां नहीं खरीदी या जो भी सिन गुड्स थे, जो भी खराब गुड्स थे, तो वहां पर कलेक्शन बड़ा कम हुआ। लेकिन स्टेट ने कहा भाई तुमने जिम्मेदारी ली थी, हमें तो हमारा लॉस चाहिए ही चाहिए। तो यहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट एक चाल खेल गई, प्ले कर गई। उन्होंने क्या करा, ठीक है, 24 जून 2022 को ये एक नोटिफिकेशन निकाली। 24 जून 2022 को एक नोटिफिकेशन निकाली कंपनसेशन सेस में, और क्या बोला कि अब जो ये कंपनसेशन सेस है ये 31 मार्च 2026 तक लगेगा। कब तक लगेगा ये? 31 मार्च 2026 तक लगेगा। जैसे पहले लगता हुआ आ रहा था वैसे ही ये लगेगा 31 मार्च 2026 तक। अब स्टेट वाले कहने लगे जब तुम 31 मार्च 2026 तक कंपनसेशन सेस कलेक्ट कर रहे हो तो हमें दो, लेकिन सेंट्रल ने मना कर दी। सेंट्रल ने कहा कि भाई ये जो पिछले पांच सालों में अब हमारा नुकसान हुआ है, क्योंकि हमने तुम्हें जो पे करा है वो लोन लेकर पे करा है, तो ये लोन का अमाउंट लगभग था 1.59 लाख करोड़, कुछ इस तरह का अमाउंट था, ठीक है ना। वो लोन लेकर सेंट्रल ने, ठीक है ना, पे करा था स्टेट्स को, ठीक है। लेकिन स्टेट्स को अब कंपनसेशन टैक्स पे नहीं होता है। क्यों नहीं होता है? क्योंकि उनका पांच सालों का टाइम पीरियड खत्म। लेकिन क्या असेसी से अभी भी कंपनसेशन टैक्स लिया जाता है? यस, लिया जाता है। क्यों लिया जाता है? क्योंकि सेंट्रल के पास लोन था, ठीक है, जो उसने लिया था, उस लोन की भरपाई करने के लिए 31 मार्च 2026 तक कंपनसेशन सेस लगेगा। क्या ये वाली बात अगर आप अपना एग्जाम देने जा रहे हो, चाहे मई 2023 में जा रहे हो, चाहे नवंबर 2023 में जा रहे हो, चाहे मई 2024 में जा रहे हो, क्या आपको नहीं पता होनी चाहिए? मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ। अगर पता होनी चाहिए तो क्या यहां पर वो स्टडी मटेरियल में नहीं होनी चाहिए?
अगर होनी चाहिए तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ। इसी तरीके से कि आप अपने एग्जाम में अच्छे नंबर लेकर आ सको और साथ के साथ, ठीक है ना, आप अपनी आर्टिकलशिप में भी अच्छा परफॉर्म कर सको। तो इसलिए पहली बार सीए स्टूडेंट्स के लिए मैंने बैच लॉन्च करा है। पिछले पाँच छः सालों से मैं चार्टर्ड अकाउंटेंट्स को पढ़ा रहा हूँ, प्रोफेशनल्स को पढ़ा रहा हूँ। ये पहली बार मैंने बैच लॉन्च करा है, फेस टू फेस बैच है सीए इंटर के लिए, जिसमें पूरे चालीस नंबर का हम कोर्स कराएंगे और कोर्स के साथ साथ जो आपका एमटीपी होता है, ठीक है ना, वो भी कराएंगे, ठीक है ना, जो आपका आरटीपी होता है रिवीजन टेस्ट पेपर वो भी कराएंगे, एमसीक्यू कैसे करने हैं वो भी कराएंगे, पास्ट ईयर के जो एग्जाम हैं, ठीक है, उनके क्वेश्चन पेपर भी सोल्व कराएंगे। तो ये बैच हमारा एक मार्च से शुरू हो रहा है और हम इसे लगभग तीस अप्रैल तक ख़त्म कर देंगे। तो आप इस वाले बैच को ज्वाइन कर सकते हो, चाहे मई तेईस वाला स्टूडेंट है वो भी ज्वाइन कर सकता है, नवंबर तेईस वाला भी ज्वाइन कर सकता है और मई चौबीस वाला भी कर सकता है। पूरे कोर्स को हम डिटेल में एनालाइज करेंगे। तो आप फेस टू फेस लक्ष्मी नगर में आके आप इस बैच को ले सकते हैं और अगर आपकी कोई क्वेरीज होती है तो हम उसे भी सॉर्ट आउट इसके अंदर करेंगे। आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखकर बताना। इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद करता हूँ। अपने दोस्तों को भी ये वीडियो शेयर करना कि जिससे उन्हें भी नॉलेज अपडेट हो जाए। अगर कोई भी स्टडी मटेरियल से पढ़ रहा है तो उसे ये थोड़ी सी अवेयरनेस आ जाए। धन्यवाद।